हम power stocks की बात करें और सरकार ने जिस तरीके से सोलर रूफटॉप को लेकर एक बड़ी प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना का ऐलान किया है, उसका क्या इम्पैक्ट होगा आने वाले दिनों में, क्या असर सरकार की तैयारी है। REC के Chairman Vivek Dewangan से हमारे संवाददाता प्रकाश प्रियदर्शी ने खा, खास तौर पे बात की है और इस पूरी योजना को लेकर बात की है। आपको सुनाते हैं क्या ये खास बातचीत है।
नवीन और नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय इस योजना को का नोडल एजेंसी है। उन्होंने REC को ओवरऑल प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशन एजेंसी बनाया है। इस योजना के तहत, प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के तहत लगभग एक करोड़ घरों के रूफटॉप को टारगेट किया जा रहा है, जिसे हम मिशन मोड में इम्प्लीमेंट करने का प्रयत्न करेंगे। REC का रोल बेसिकली कोऑर्डिनेटर का रोल रहेगा। जो रूफटॉप के ओनर्स हैं, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं, जो वेंडर्स हैं, फाइनेंसिंग कंपनीज हैं, उन सब के साथ हमें कोऑर्डिनेशन करना है ताकि सीमलेस एक्सपीरियंस हो जो कंज्यूमर जो अपने छतों पर rooftop solar लगाना चाहते हैं। इसके लिए ministry of new renewable energy द्वारा सब्सिडी स्कीम को, सब्सिडी का जो प्रोफाइल है उसको रीवर्क किया जा रहा है। अभी फ़िलहाल एक से तीन किलोवाट की कैटेगरी में 40 परसेंट सब्सिडी का प्रावधान है और तीन किलोवाट से दस किलोवाट की कैटेगरी में बीस प्रतिशत सब्सिडी का प्रावधान है। परंतु ये देखा जा रहा है कि लोअर कैटेगरी में हमें शायद ज़्यादा सब्सिडी देने की जरूरत पड़ेगी, तो अभी अगले कुछ दिनों में हमें डिटेल स्कीम गाइडलाइन मिल जाएगी ministry of new renewable energy के माध्यम से, उसका हम पूरी तरह से पालन करेंगे।
स्कीम के तहत करीब 40,000 मेगावाट कैपेसिटी के जो प्रोजेक्ट्स हैं rooftop solar वो लगाए जाएंगे। कितनी फंडिंग की ज़रूरत पड़ सकती है?
देखिए, एक मेगावाट कैपेसिटी लगाने के लगभग पाँच से छः करोड़ रुपए की राशि लगती है। तो हमें फोर्टी थाउजेंड मेगावाट कैपेसिटी 2026 तक लगानी है, तो इसके लिए लगभग दो लाख से दो लाख चालीस हज़ार करोड़ की राशि की आवश्यकता पड़ेगी। और उसमें जो छोटे कैटेगरी है एक किलोवाट से दस किलोवाट के में, उसमें सब्सिडी का प्रावधान है जो कि चालीस से बीस प्रतिशत तक की राशि सब्सिडी रहेगी। अदर देन that जो rooftop solar आ रहे हैं उसमें सब्सिडी का प्रावधान नहीं है, परंतु जैसे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट बिल्डिंग है, बड़े बड़े कमर्शियल एस्टेब्लिशमेंट हैं, वो अपने कमर्शियल कमर्शियल्स के आधार पे ये rooftop solar का आ, अपना स्थापित करेंगे।
REC अपने बिजनेस को डाइवर्सिफाई कर रही है, आप power sector में, नॉन पावर सेक्टर में भी अब जा रहे हैं। अगर रेशियो की बात करूं तो आने वाले कुछ सालों में अपने बिजनेस का कितना हिस्सा power sector से और कितना नॉन पावर सेक्टर से देखते हैं?
देखिए, power sector हमारा मेन फोकस रहा है REC का, वो कंटिन्यू रहेगा। power sector में भी हम लोग renewable energy पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। renewable energy में हमारा पोर्टफोलियो हम लोग का प्रयत्न है कि तीस प्रतिशत बढ़ा दिया जाए। हम लोग टोटल असेट अंडर मैनेजमेंट लगभग दस लाख करोड़ हम टारगेट करें 2030 तक, उसमें से तीस प्रतिशत लगभग तीस प्रतिशत लगभग तीन लाख करोड़ का जो फाइनेंसिंग होगा वो renewable energy प्रोजेक्ट में होगा।
नॉन पावर जहाँ और इंफ्रास्ट्रक्चर लॉजिस्टिक की जहाँ तक बात है, उसे हम लोग टारगेट करें 20 से 25 प्रतिशत हमारा लोन पोर्टफोलियो रहेगा। 10 लाख करोड़ में से लगभग 2 लाख से 2.5 लाख crore non power infrastructure logistics से आएगा।
ये आपको पता है कि रूफटॉप के बाद जैसे देश के प्रधानमंत्री ने बोली, सारी की सारी कंपनीज एक्टिव हो गई और अब मैनेजमेंट ने यहाँ पे ये कहा है कि वो भी इस पे बहुत एग्रेसिवली आगे बढ़ेंगे। REC एक बार जरा चेक करवा लेते हैं, सुमित मूलचंदानी हमारे साथ है। सुमित जी एक बार जरा REC चेक कीजिए, जिनके पास है वो क्या करें और जिनके पास नहीं है वो क्या करें। ओह ठीक है, सुमित से बात नहीं हो पाएगी, थोड़ा नेटवर्क का इशू आ रहा है। आ, संतोष सर से पता करें। संतोष सर, REC आपने पहले भी कई बार दिया हुआ है और बढ़िया हिट होते हैं आपके टारगेट इसमें, जरा बताइए सर दोनों के लिए।
हाँ यस, कल REC में एक गैप अप ओपनिंग हुई थी लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया था। लेकिन अच्छी बात ये थी कि अपने ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के नीचे नहीं गया और आज फिर से एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल रहा है। तो जिस आपका स्ट्रक्चर उस हिसाब से लगता है इस मोमेंटम को राइट करना चाहिए जब तक कि अपने बीस दिन के मूविंग एवरेज के नीचे क्लोजिंग नहीं देता है। तो मेरे हिसाब से आप होल्ड कीजिए, चार सौ पच्चीस का स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए। अगर ये मोमेंटम जारी रहा तो पाँच सौ से पाँच सौ पच्चीस रुपए तक की अपसाइड देखने को मिल सकती है।